अगर बेटी ससुराल में बिना कारण के दुखी हो तो मां की गलती है। मैं हमेशा आपसे Katha में कहता आया हूं, बेटी को बेटी के गुण मत सिखाओ, बेटी को बहू के गुण सिखाओ। अपनी बेटी में वो सारे गुण दो जैसी तुम बहू चाहते हो। आजकल के माता पिता कहते अरे ये सुख भोगने दो, जब तक यहां है तभी तक सुखी है, बाद में तो इसे काम करना ही है। जब जीवन में ऐसा आलस्य आ जाएगा तो फिर काम करेंगे वहां जाके? जवाब दो। जो हैबिट बन जाएंगी क्या वहां छूटेंगी जाके? और अगर हैबिट नहीं छूटी तो क्या बच्चे सुखी रह पाएंगे वहां? ये कितनी भी सासू मां कह ले मेरी बेटी है मेरी बेटी है, पर चाहिए तो बहू, बेटी नहीं चाहिए। लाख कह ले ये मेरी बेटी है, पर चाहिए बहू। ध्यान दें, सास भी देवियां हैं और बहू भी देवियां हैं, यहां पुरुष का कोई रोल नहीं है। बहू की लड़ाई ससुर जी से नहीं होती है, बहू की अधिकांश लड़ाई सासू मां के साथ होती है। हाँ या ना? तो मैं अगर आपसे कोई बात कहूं कि आपको अगर अपनी बेटी को सुखी देखना है तो उसमें सारे वो गुण दो जो बहू में देखना चाहती हो आप, कि जिसके घर में भी वो जाए उसे परफेक्ट बहू मिले, उसे सिखाना ना पड़े। और तब वो उसकी सास नहीं कह पाएगी तेरे मां बाप ने तुझे कुछ सिखाया नहीं, सिखा के ही भेजा है। मां सुनैना ने राजकुमारी सीता जी को भी बहुत सारे गुण सिखाए। ये भी कहा कि तुम यहां बेटी हो पर वहां तुम जो है बहू हो। और एक और बात बताई, वहां कोई काम ऐसा मत करना जिसकी वजह से तुम्हारे पिता को नीचा, सर नीचा करना पड़े। एक और बात ध्यान रखें, बेटा अगर बिगड़ जाए तो एक कुल में दाग लगता है, और बेटी के स्टेप इधर उधर हो जाए एक आध तो दो कुल बदनाम होते हैं। अच्छा करें तो दो कुलों का नाम होता है। एक, अरे फलाने की बेटी ने बड़ा अच्छा किया। दूसरा, अरे क्या बात है फलाने की बहू है, गजब कर दिया, गोल्ड मेडल लेके आई है।
हो गया नाम दो कुलों का। याद कीजिए जिस समय महाराज जनक सीता मैया से चित्रकूट में वनवास के समय मिले तो सीता जी को बलकल वस्त्र में देखकर जनक जी का रूह हृदय कांप उठा। लेकिन जनक जी ने यह नहीं कहा कि चल मेरे साथ, नहीं कहा। आज की बेटियों को इतना कष्ट नहीं हो सकता जितना सीता जी ने उठाया। लेकिन जनक जी क्या बोले सीता जी को देख के चित्रकूट में? पुत्री पवित्र किए कुल दो, हे पुत्री तुमने दोनों कुल पवित्र कर दिए, मुझे गर्व है कि मेरी बेटी तुम हो। हर बेटी पर यह जिम्मेदारी है कि ससुराल में क्या समाज में उसके पिता को सर न झुकाना पड़े उसकी वजह से। ये बेटे के, अरे देखो भाई एक बात समझो, बेटे और बेटी सिर्फ संपत्ति के लिए नहीं होते हैं। अगर माँ बाप की जिम्मेदारी है तुम्हें पढ़ा लिखा कर अच्छा बनाने की, तो तुम्हारी भी जिम्मेदारी है पढ़ लिख के अपने माँ बाप के सम्मान को आगे बढ़ाने की। माँ बाप सर्वेंट नहीं है हमारे, नौकर नहीं है। ये बच्चों को समझना चाहिए। तुम सही माने में सही संतान तब कहलाओगे जब तुम्हारे कारण तुम्हारे माँ बाप का सर ऊंचा हो। आज जनक जी चित्रकूट में कह रहे हैं कि बेटी तेरी वजह से हमारा कुल धन्य हो गया, दोनों कुलों का तूने नाम कर दिया। और आजकल के मॉडर्न बच्चे क्या कहते हैं, अन्य धर्म में भी जाके विवाह करते हुए कहते हैं इंसान सब एक जैसे हैं। अपने बाप से पूछो जाके, जब उनके मान सम्मान को कुचल कर आप जाते हो तो पूछो उस बाप से क्या बीतती है तुम्हारे लिए। इंसान सा, यहां इंसान धर्म आ गया, मानव धर्म दिखाते हो यहां पे अपने स्वार्थ अपनी वासनाओं को पूर्ण करने के लिए अपने माँ माँ बाप के सम्मान को कुचल के, तब मानव धर्म है। तो मानव धर्म बाप के लिए कहां गया, मां के लिए कहां गया? जो मां तकिया में छुपा छुपा के अपना सर रोएगी वो मानव नहीं है? जिस बाप ने तुम्हें उंगली पकड़ के पैदल चलना सिखाया वो बाप समाज में अब सर नहीं उठा सकेगा, वो मानव नहीं है? उसका कोई स्थान नहीं है समाज में?
मैं युवाओं से कहना चाहूंगा, किसी भी कारण से आप सेल्फिश मत बनिए, सिर्फ अपने बारे में मत सोचिए। बेटा हो या बेटी, माँ बाप का सम्मान बढ़ाने से ही सपूत कहलाते हैं। बेटा हो या बेटी, माँ बाप का सम्मान गिराने वाले सपूत नहीं होते, कपूत ही होते हैं। इसलिए रामचरित मानस पढ़ना चाहिए। माँ सुनैना अपनी बेटी को विदा करते समय कह रही हैं, बेटी कोई भी कार्य ऐसा मत करना जिससे तुम्हारे पिता को सर नीचे करना पड़े। हम तो सिर्फ अब तक तुम्हारे माँ बाप थे, यहां से आगे तुम्हारे माँ बाप ये दशरथ जी और माँ कौशल्या हैं। आहा, जब जानकी जाने लगी तो मुड़कर अपनी माँ को देखा, दासियों से कहा, मेरे जाने के बाद मेरी माँ को बहुत दुख होगा, मेरी माँ का ध्यान रखना। जब जब मेरी माँ मेरी याद करे तब तब मेरी बात मेरी माँ को सुनाना। माँ को दुखी मत रहने देना, माँ को दुखी मत रहने देना। और वो पल भी आ गया जब माँ जानकी विदा हो रही थी। उसी समय महाराजा चक्रवर्ती दशरथ के समधी श्री जनक जी पहुंच गए। और जैसे ही जनक जी अपने पिता को मां जानकी ने देखा, दौड़कर लिपटकर अपने पिता से खूब रोए। सियही पिलो के धीरता भागी, रहे कहावत परम बैरागी। लीन राय और लाए जानकी, मिटी महा मरजाद ज्ञान की। जैसे ही मां जानकी को बैरागी हैं, ये विदेह हैं, पिता के लिए अगर इस संसार में सबसे मुश्किल पल होते हैं तो वो पल होते हैं अपनी बेटी को विदा करना। बेटे से ज्यादा प्यार करते हैं बेटी को, लेकिन जब वो बेटी विदा होकर जाती है तो पिता से, लोग तो कहते हैं कि पिता बच्चों से प्यार नहीं करता, मुझे लगता है कि बेटी से जितना बाप प्यार करता है कोई कर नहीं सकता, कोई नहीं कर सकता। कितना भी बड़ा ज्ञानी हो, कितना भी बड़ा बैरागी हो, कितना भी बड़ा त्यागी हो, लेकिन जब बेटी को विदा करता है ना, वो सिर्फ बाप होता है और कुछ नहीं, सिर्फ पिता होता है। जानकी को देखकर मिथिलापति मिथिलेश रो रहे हैं और पूछ रहे, विधाता तूने बेटी को जन्म ही क्यों दिया? बेटी को जग में जन्म होनो ही दुख रूप, घर में कोई न रख सक्यो रंक हो चाहे भूप। बेटी का जन्म जग में जन्म दुख है, कोई कितना भी बड़ा आदमी क्यों ना हो अपनी बेटी को घर में नहीं रख सकता, उसने अपनी बेटी को विदा करना ही पड़ता है। बेटी मैं भी तुझे अपने घर नहीं रख सकता, कोई बाप समाज का नहीं रख सकता अपनी बेटी को अपने घर, विदा करना पड़ता है। हर बाप की मजबूरी है, चाहे कोई अमीर हो गरीब हो, कोई नहीं रख सकता, कोई भी नहीं। सीता मां कहती है, पिताजी मैं तो तुमरी गाय हूं, जहां भेजो वहां जाऊं। पिताजी मैं आपकी गाय हूं, आप मुझे जहां भेज दोगे मैं वहीं चली जाऊंगी, कभी भी आपको शिकायत नहीं मिलेगी मेरी। पिताजी मेरे जाने के बाद अपना ध्यान रखना। बेटी जिस समय जाती है ना, उस समय सिर्फ एक दुख होता है कि मेरे पिता का ध्यान कौन रखे।
जब भी आप घर में जाओ, तमाम नौकर चाकर हो, सबसे पहले बेटी भाग कर आती है, जल लेकर आती है। ससुराल जा रही है, एक नए घर जा रही है, नहीं पता वो घर कैसा होगा, मैं कैसे रहूं, अपनी चिंता नहीं उस बेटी को। अगर चिंता है तो ये कि मैं जा रही हूं, मेरे पिता की देखभाल कौन करेगा। उसी समय बुलाती, भाई इधर आ, पिताजी को समय पे दबा देना, समय पे भोजन देना, और आप समय से सब लेना, आप सो जाना। कोई नहीं इतना ध्यान रख सकता, कोई भी नहीं जितना बेटियां अपने पिता का ध्यान रखते हैं। और वारे विधाता, क्या नियम बना दिया तूने, बेटी को पाल पोस के बड़ा करो और अंत तो गत्वा उस बेटी को विदा करना पड़ता है किसी ऐसे व्यक्ति के साथ जिसका पता नहीं वो कैसे रखेगा, नहीं पता कि वो मेरी बच्ची के साथ, मेरी गुड़िया के साथ, मेरी लाडो के साथ कैसा व्यवहार करेगा, उसे सुखी रखेगा, दुखी रखेगा, नहीं पता। अगर पिता के पास कोई पूंजी है तो वो बेटी है, वो गुड़िया है, वो फूल सी बच्ची जिसको बाप अपने जान न्योछावर करके पालता है। और जब उसी गुड़िया को विदा करने का समय आता है, वो पल आता है, तो मुझे लगता है कि मरने से पहले शायद ये उसकी मौत होती है जब अपनी बेटी को विदा करता है।